ईद मुबारक बंटी भाई, खैर मुबारक। आप तैयार हैं? ईदी जमा करनी है और खर्च भी तो करनी है। तो चलो टोनी आंटी के घर, सोनू के बाबा से भी तो ईदी लेनी है।
ऐसा कहकर राजू कौवा और बंटी तोता टोनी चिड़िया के घर ईद मिलने के लिए चले जाते हैं।
ईद मुबारक बच्चों।
ईद मुबारक पापा। ईद मुबारक पापा। ईद मुबारक मामा।
ये लो बेटा ईदी।
जज़ाकल्लाह बाबा।
ये लो गुनगुन बेटा आपकी ईदी।
वाह, मेरी ईदी तो सबसे ज्यादा होगी।
हम्म।
गुनगुन अब जल्दी से टेबल सजा लेते हैं, मेरे फ्रेंड्स आने वाले हैं।
पहले मेरी बारी।
सोनू जब दरवाज़ा खोलता है तो राजू को देखकर बहुत खुश होता है। फिर सोनू अपने दोस्त राजू से ईद मिलता है।
अस्सलामुअलैकुम, ईद मुबारक।
वालेकुम सलाम, खैर मुबारक सोनू भाई, ईद मुबारक।
इस ईद के मौके पर आप सबके लिए गर्मा गर्म शीर खुरमा तैयार है, आप सब आ जाएं।
ये
राजू जब सिवैयाँ देखता है तो उसके मुंह में पानी आ जाता है। वो फौरन सिवैयाँ खाने के लिए आगे बढ़ता है कि तभी बबली उसको रोक लेता है।
रुक जाओ, क्या हुआ बबली भाई, आपने तो मुझे डरा ही दिया। राजू अभी आप बाहर से खेल कर आए हो, आपके हाथों में कितने जर्म्स होंगे। पहले साबुन से अच्छी तरह हाथ धो लो, फिर सब मिलकर साथ में सेवइयाँ खाएंगे। और वैसे भी खाना खाने से पहले तो हाथ धोने ही चाहिए। हम्म, मैं हाथ धोकर आता हूँ।
फिर राजू हाथ धोकर आता है और सारे दोस्त सेवैयाँ खाते हैं। सेवैयाँ खाने के बाद सोनू चिड़ा सब बच्चों को ईदी तकसीम करता है।
ये लो राजू बेटा आपकी ईदी। जज़ाकल्लाह अंकल। ये लो बबली बेटा आपकी ईदी। जज़ाकल्लाह अंकल।
राजू कौवा और बबली तोता सोनू चिड़े के घर से ईदी लेकर बबली तोते के घर की तरफ ईद मिलने चले जाते हैं। राजू कौवा साइड में रखी मिठाई देखता है तो उससे रहा नहीं जाता।
हम्म, मुझे तो मिठाई इतनी पसंद है, मैं सिर्फ मिठाई से ही अपना पेट भर सकता हूँ।
लेकिन राजू, ज़्यादा मिठाई सेहत के लिए अच्छी नहीं होती।
हम्म, यहाँ भी तो ईदी मिलेगी।
खामोश, कोई सुन लेगा।
ओह अच्छा अच्छा, हम यहाँ से फ्री होकर शॉप पे जाएंगे। हाँ जी बिल्कुल, ईदी खर्च भी तो करनी है।
मुझे तो बहुत सारे टॉयज लेने हैं।
मुझे भी लेने हैं और साथ में खाना पीना भी तो करना है।
सब दोस्त आपस में ऐसे ही बातें कर रहे थे कि तभी वहाँ बबली तोता आ जाता है।
ईद मुबारक बच्चों। ईद मुबारक अंकल। ईद मुबारक। ईद मुबारक। खैर मुबारक बच्चों, ये लो आप सबकी ईदी। जज़ाकल्लाह अंकल।
जज़ाकल्लाह अंकल। जज़ाकल्लाह।
बच्चे ईदी लेने के बाद खूब मज़े करते, बहुत सारे टॉयज लेते। राजू कौवा बाहर के खाने खाते खाते अपने सारे पैसे ख़त्म कर देता है।
ओ, आह, ओ।
क्या हुआ राजू?
लगता है ओवर ईटिंग की वजह से मेरा पेट गुड़गुड़ कर रहा है।
वो क्यों?
मैंने बहुत ज़्यादा खा लिया है।
आपकी सारी ईदी गई। किसने कहा था ओवर ईटिंग करने को? आपके पास पैसे जमा हो गए थे तो इसका मतलब ये तो नहीं था कि आप ऑल फॉल चीज़ें खाए जाओ। ये चीज़ें आपकी सेहत के लिए भी नुकसानदेह हो सकती हैं। हम अपने ही पैसे खर्च करके अपना ही नुकसान करते हैं। हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। हमें अपनी सेहत का भी तो ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है। और आप सब देखने वालों को मेरी तरफ से ईद मुबारक।